बुड मॉर्णिंग आज हम लेशन फाइब लट लखार प्रथम पुरुस सहका अधियन करेंगे लट लखार प्रथम पुरुस लट लखार किसे करते हैं? वर्तमान जिस समय में कोई क्रिया चल रही है उसे क्या करते हैं? लट लखार चात्र ध्यान रखेंगी प्रथम पुरुस करता के साथ प्रथम पुरुस के ही क्रिया का प्रयोग होता है फर्स्ट लाइन आपका है चात्र क्या ध्यान रखेंगे प्रथम पुरुस करता के साथ प्रथम पुरुस करता के साथ क्रिया किसकी लगेगी? प्रथम पूरुष आपका पढ़ा है ना ने उद्ण के साथ क्रिया किसकी चलेगी? प्रथम पूरुष करता एक वचन है तो क्रिया भी एक वचन की होगी तो क्रिया में क्या आता है गच्छती गच्छता गच्छती प्रथम पूरुस में यही चलता है गच्छती गच्छता गच्छती एक खेलते हैं दो खेलते हैं और एक खेलते हैं पठती पठता पठती एक पढ़ते हैं दो पढ़ते हैं और एक पढ़ते हैं क्रीड़ती क्रीड आएंगे साहतावते, साहतेता, तत्तेतानी, बस हमको यहीं पढ़ना है, और क्रिया सब कोई बताए है कि सबकी, क्रिया एक समान चलती है, जाए वाफ पुलिंग हो या इस्ट्री लिंग या नपकून सक लिंग, क्रिया तो हमारी तीनो लिंगों में एक समान रहेगी, ठीक है सह, प्रिया किसकी होगी, एक वचन की, एक वचन में ती लगता है प्रतम पूरुस में, सह गच्छती, सह गच्छती, रटा होना चाहिए बेटा रूल, सह के साथ ती आएगा, सह कहीं आता है तोहां पर ती आना है चाहे जो था तुछ, अगर ती के स्थान पित्ता लगा दिय अंती लगा दिये तो आपका एंसर गलत हो जाएगा, नमबर पूरा कठ जाएगा, जीरो नमबर पाजाओ गया ताव, ताव गच्छ ताव, ताव के साथ ताव को लाना है, कोई भी क्रिया हो, ताव के साथ किसको खोजना है, ताव का घर कहा है ताव के पास, दूसरे के घर में गये तो चपल से मारे जाओगी की कहना तव है तो हमको तव की घर में ही जाना है अपना घर क्या है तव का घर का नाम क्या है तव कोई भी क्रिया हो उसके साथ कौन सा करता लगेगा प्रताम पुरुष में ताव लगेगा दिख बहुआ चन साह ताव ते ते आया बहुआ चन में करतामे ते का अर्थ होता है वेशब अब ते का घर क्या है ते के घर का नाम क्या है अंती पठांती, लिखांती, चलांती, वदांती हसांती, नृत्यंती ते के घर का क्या नाम है अंती ते में सबेशब संस्कृत अन्वाद करने के लिए हम पेपर में दे दिये वे सब जाते हैं तो राइट क्या करोगे ते है तो वे सब है ते वे सब की संस्कृत क्या हो जाएगी पुलिंग में ते, सहता हु ते, ते, गच्छन ती, गच्छन ती, गच्छता है गच्छन ती, ते बहु अचन है ते प्रिया भी मेरी क्या होगी, बहु अचन की, ते गच्छन ती, गच्छन ती, ते को किसी और के पास ता, के पास चले गए तो, बहुत बुरा होने वाला है अब इस्त्री लिंग सा, ते, ताह वह वह के लिए क्या यूज करते हैं इस्त्री लिंग में सा इस्त्री लिंग में दुई वचन ते बवचन में ताह सा, ते, ताह वह वे दोनों वे सब clear तो सा के साथ क्या लगेगा एक वचन ती ठाह तुमें क्या चलेगा ती लगेगा ना सा, सा तक तीनों के साथ क्या लगेगा ती सा, गच्छती सा मीस वह गच्छती मीस जाती है वह जाती है ते सा ती, ते आ गया ना पुलिंग में तौ गच्छता था, इस्त्री लिंग में दू वचन में ते गच्छता था और बवचन में साथे ताह, ताह मिंस वे सब, गच्छन ती मिंस जाती हैं वे सब जाती हैं फिर आ गया तत तत के साथ क्या लगेगा ती तत के साथ क्या लगेगा ती तो मित्र तत मित्रम गच्छा थी तत मिस्वह मित्र आपको बताये थे नपुनसक लिंग है मित्रम मित्र ये मित्र आडी लाष्ट में आडी आया मित्रम आया तो नपुन्सक लिंग में ये कोचन में आता है न तत मित्रम गच्छती तत मींस वह मित्रम मींस मेत्र गच्छती मींस जाता है वह मित्र जाता है तत ते ते वे दोनो नपुन्सक लिंग में क्या वे दोनो गच्छता हमींस जाते हैं ते वे दोनों मित्र मित्रे वे दोनों मित्रे मित्र दो मित्र हैं गच्छता हमींस जाते हैं वे दोनों ते मित्रे गच्छता हैं तानी मित्राडी गच्छन्ती तानी मित्राडी मित्राडी मित्र अनेक मित्र हैं सब मित्र हैं जो गच्छान्ती मीन सजाते हैं स्टूडेंट आप यही पुलिंग, इस्त्रिलिंग न पुन्सकलिंग चित्रा हम पढ़ाए हैं उसको आप अफ्यास करेगे का और लेशन 4 की एक्सरसाइज पूरा लड़न कर डालिए